है लो गाईज विलकम बैक टू स्वाद इंडियन मैं हूँ आपका दोस्त रियाथ और मैं हूँ इस टाइम बहराईच दरगांश शरीफ में जहां पर शुरू हो चुकी है एतिहासिक जेठ मेले की तैयारी तो गाईज पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ मेला कब से शुरू ने वाला है तैयारी आज़ कया हो रही है जूले कौन भौन से आए है तो दोस्तों फाइनले आपको बता दे है कि मेली की तैयारी पूरी तरह से शुरू हो चुकी है तो वीडियो को पुरा आयम तक देखेगा राग sniff ।ो चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो पसंद आई वो तो वीडियो को एक लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करना ना बुलिएगा और हाँ अगर आप पहराई से ग्लाउंग करते हैं तो एक प्यारा सा कमेंट जरूर करिएगा तो आईए वीडियो तो दोस्तों फाइनली आपको बता दें कि जेट का इतिहासिक मेला 30 मई से स्टार्ट है और में मेला 2 जून के है यानि बहरातें 2 जून को आएंगी और आपको बता दें कि आज 8 मई है और आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं तयारियां बहुत ही जबर्दस्त तरीके से श ये रोड जंजीरी गेट को जोडती है मैं रास्ता है और जो ग्राउंड आपको दिख रहा है यहां पर जूले लगयरा लगाए जा रहे हैं जूले के सिस्टन में हम आपको भी लेख जलेंगे जिलाइन हम आपको जुसको वी हम आपको दिख्या आएंगे और यहां पर आप तरफ पूरा ग्राउंड पड़ा हुआ है जो कि धीरे धीरे भरना इस्टार्ट हो जाएगा अभी दुकाने भी कुछ आई हैं कुछ नहीं आई हैं और यहां पर देख सकते हैं आप रोड बनने का काम चालू है काफी क्लीन डोड बनाई जा रही हैं आप अपर मजदूर वग पूरे महीने मिलती रहेगी जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं यह चंजीरी गेट के तरीभी का रोड है और इसको टीन किया जा रहा है एक डम रंगा जा रहा है डिवाइडर को रंगा जा रहा है मजदूर वगयरा यहां पर पेंटर लगाए ले हैं और इ ऐख बड़ा जूला है जो हम आपको अभी दिखलाएंगे अभी आप फिलाल देख रहे है eon वाला जूला है ज्सको को प्रेइन की मदद से लगाई जा रहा है और यहां पर जूल के तमाम समान भी बिखरे पड़े हुए है अभी हम आपको ग्रंड दिखलाएंगे जो ग् पर नहीं आया है, उमीद की जा रही है कि 13 तारीक को एलेक्षन है और 14 तारीक को ये मेला पूरा भार जाएगा, फिर 14 ये 15 को मेरी अगली वीडियो आएगी जिसने मेली की तैयारियों की अपडेट आपको हम ते रहेंगे, ये दूसरा जूला है, ये काफी फास्ट जूला च बाकि सब यहाँ पर अभी ग्राउंड फूरा खाली पड़ा हुआ है, तो दोस्तों आईए अब आगको सरकस की तरब लिए चलते हैं, यहाँ पर बच्चे स्पिरी में जूला जूल रहे हैं और सरकस का ग्राउंड भी खाली पड़ा हुआ है, अभी कोई सरकस यहाँ पर न झाल जो जो आ कि अ घुलुप झाल